अलेकम एक तुर्ष इसे पिछना तॉपिक था हमारा उसमें हमने पढ़ा था लेटर्स फिर हमें पढ़ा थे अल्फबेट पर लड्स अच्छा की लेक्टर में इसको कपलीड के था अर्ष पर आज लेक्टर में स्यालहु हुआ कहीं कि आपि होतो हम कहीं हमें नहीं सतेक्ड canh Mich आप होते हैं यह एक हमारे वर्ड का पांड से हैं जो मैं आज परंगे हैं सबस्assen पहलती है क falta sa吧 नहीं स Dewसीं हमांपास होती है E制ator aceYA shows इसमें एक बहुत बड़ा डिफ यह नहीं के लोगों के दर्मियान कन्फूशन है कि वो शॉर्ट फॉर्म एक्रानिम्स और अब्रिवेशन को तक्रीब एक जैसे चीज़े समझते हैं डिखने में और समझने में बहुत फर्क होता है चीज़ों का अब्रिवेशन में एक्रानिम्स में और शॉर्ट फॉर्म में डिफ्रेंस है आज हम कोशिश करेंगे कि इसको समझनेगी कि एक्रानिम्स क्या होती है एक्रानिम्स क्या होती है और शॉर्ट फॉर्म्स क्या होती है acronyms actually here look like a word it can also be pronounced लवस की तरह होता है दिखने में लवस होता है पुरा और प्रोनाउंस भी होता है लेकिन actually उसके हर लेटर से कोई ना कोई new word create हो रहा होता है और वो प्रोनाउंस भी हो जाए तो वो किलाता है acronyms अब हम आप यहां पर देख रहे है P-A-K-R-S-T-A-N Pakistan यह जो word Pakistan है इसमें आप देखते हैं यह दिखने में एक word है यह actually एक word हो सकता है लेकिन असल में यह है क्या यह acronyms है इस acronyms has been coined और had been coined by चोदरी रहमत अली in 1933 आपने फर्स टियर के एक चैप्टर है पाकिस्तान जिंदाबाद उसमें पढ़ा होगा पार्ट टू इसको जो डिवाइट किया है तो पार्ट टू में जो इसकी डिवाइट किया है पाकिस्तान तो उन्होंने यह वर्ड एक जिनल उसमा भी लिखा वर्ड एक्चुली है तो यह वर्ड ही लेकिन अगर इसकी असल लेकिन तो यह acronyms है आप देखते हैं कि पी फुर फिंजाब एक्षवनिया में नौर्ट फ्रेंटियर प्रोविंसिस आ जाते हैं इसमें सारब इसके बाद के पूर कैश्मीर लाट चोदरी नहीं मत अली ने पी पंजाब से लिया एक्षवनिया से और के पैश्मीर से और आए फॉर एरान इरान से शामिल गया एस फॉर सिंद ये बन गया पाक्स और टी ए एन थैं यह तैं है आखिर का इसमें ये कुछ जो कंप्रोई जारिया आज है वह इतमें शामिल गया जैसे तौर्खेरस्तान फिर बलोचस्तान फिर अफगनिस्तान तो यह एक्षवरी मेरा मकसद बताने के है कहे अखिरोनिम से कहा है? What are acronyms? acronyms can be pronounced but it creates with each letter a new word. suppose P, P, Punjab, Afgania, Kashmir, Iran, Sindh, इन्थान, तो खरिस्तन, तो यह पूरा आपका acronyms है इसी तरह next word, now come to the next acronyms, next acronym पर नापका प्यप्सी अब आप हम यह is a call drink यूज़ करते हैं हम इसे enjoy करते हैं, drink करते हैं, पीते हैं तो आप देखिए हम रोज मर्रा में इस acronyms को यूज़ कर रहोते हैं और हम इसे word कर रहोते हैं अब मैंने आपको बताया था कि word जो है उस वो अपनी complete meaning रखता है और pronounce भी जाता है तो sir acronyms भी pronounce हो रहा है तो आप यहां पे कह सकते हैं कि sir word भी आपने बताया था कि वो भी pronounce हो सकता है आप कह रहे हैं acronyms भी pronounce होता है तो इसमें के my nuclear difference है वो से समझ नहीं कोशिश कीजिए मैंने यह कहाता है कि word के meaning भी होता है अब देखिए pepsi के क्या meaning पेपसी के meaning नहीं है बलके पेपसी की तो meaning है आप इधर देखिए आप यह एक acronyms से प्रोनाउंस तो हो रहा है इसलिए इसलिए नहीं हो रहे होगा पैसी सूनर और लेटर सूनर और लेटर को हम बढ़ सकता है there are many many more look like s i s प्रोनाउस तो हो रहा है लेकिन सिस की क्या मिनिंग है आप बताएगे सिस के तो कुछ मिनिंग नहीं है हाँ उससे जब हम प्रोनाउस करते हैं सिस तो प्रोनाउस तो होता है that is called acronym सिस जी एक समझ देजिए कि acronyms में लेकिन मैं उससे acronyms में नहीं लेता है कि वो सिस्टर है actually वो शॉर्ट फॉर्म में आ सकती है अभी मैं आपको शॉर्ट फॉर्म में जाओंगा तो बताऊंगा तो यह हमारे पास है acronyms there are many more acronyms okay now come to abbreviation abbreviation क्या है abbreviation actually यह भी एक शॉर्ट फॉर्म है यह भी एक शॉर्ट फॉर्म है लेकिन abbreviation में और acronyms में और शॉर्ट फॉर्म में क्या difference है तो आईए अभी acronyms के तो difference आपने समझ दिया आप हम समझते हैं कि abbreviations क्या abbreviation में हम देखते हैं कि actually यह letters होते हैं कुछ they cannot be pronounced but pronouns यहो सकते यह कोशिश करें जन्हों सकती अब a mal the KP अब या अगर एक वर्ड बनता है यहा जिसे sellers A.I.E.M. पिर आ हैं लेकिन धॉर्ड ऑप लिखते हैं तो आप देखें के उसमें वर्ड होता है जैसे आप और हैं आई एम आर्टीचर आप किज़ने इसलिए एम यहां पर भी तो यह आ आ एम लिका गया है विण लिए एम इस रिटेशन स्मॉल स्पैलिंग और इस बिट्मीन वर्ड्स वर्ड्स के दिरमयान है और प्रणाउंस हो रहा है तो एक अलग पूरी मिनिंग दे रहा है जिसके meaning है कि जैसे हम कहते हैं थो बी वर्ब है यह हमाई पास तू बी वर्ब है तू बी वर्ब कराता है लेकिन यहां पर एक से बनता है एंटे और म से बनता है meridian anti-meridian anti-meridian का मतब होता है anytime before midday midday से पहले पहले जितना भी time है जिसे हम कह सकते हैं कि रात 12 बजे के बाद से लेकर दिन 12 बजे तक जितना भी हम time लिखेंगे हम उसे ए-ए-म में लिखेंगे लेकिन पी-एम क्या है अब पी-एम है पोस्ट मेरीडियन पोस्ट मेरीडियन का मतलब होता है एनी टाइम बिफूर मिड डे यानि दिन बारा बजे के बास लेकर रात बारा बजे तक जिव भी टाइम होगा वो हम पीएम उभी अङ हम पास एबरी विएशन अब हम इने शॉट फॉर्म कर सकते हैं अब नहीं हम उने एक्रॉनिम्स कर सकते हने शॉड़ अब देखें आपर एकों हो जाते हैं और गलती कर जाते हैं वो A.D. का मतलब बच्चों को बता देते हैं कि after death भाई अगर आप यह कहते हैं after death तो किसकी death कहते हैं nine class में एक chapter is the last sermon of the holy prophet peace be upon him उसमें यह लिखा है कि मुहम्मद s.a.w. the holy prophet peace be upon him was born in 571 A.D. at Mecca लिखा हुए 571 A.D. at Mecca 571 A.D. तो मेरा मतलब यहां पर क्या A.D. वो वहां की बाद किनो अक्सर teacher लिखा देते हैं कि लिखते हैं कि बेटा A.D. से है A.F.T.E.R. after और D. से बता देते हैं कि D.E.A.T.H. death after death जब पूछा जाए किसकी death तो कहते हैं कि after death of Jesus यानि حضرت ईषograpते है चार सुल लिखता जाए कि सारा झार से वाथत जाए जाए क्रिए उद्वारा आहे पूछा जाए किससे का देत के बाद के हैं किस हुच्वार तो क्या वो प्रूफ कर सकते हैं कि हजजत ईसा अलहिछ सलाम को death होगी हजजत ईसा अलहिछ सलाम को तो death हुई नहीं है so how we can say हजजत ईसा अलहिछ सलाम passed away from this world या after death actually after death नहीं है यह जो वर्ड है यह है N-O or D-4 domini N-O domini N-O domini actually यह एक ऐसा लंबा पिये दे a large period in between there is no profits जिसमें कोई प्रॉफिट नहीं है हजजत ईसा अलहिछ सलाम और हुजूर पास अलहिछ सलाम के तर्मियान कोई प्रॉफिट नहीं है इस लिए इस पूरी एज को N-O domini इस लिए A-D लिखा जाता है यहाँ पर do you understand now U-N-O what is U-N-O यह भी हमारे पास एक अप्रॉफिएशन है United Nations Organization क्योंकि हम U-N-O अनो यह यह उनो यह प्रॉफिट नहीं कर सकते A-D को अगर आप कहते हैं अप्रॉफिट नहीं कर सकते अड तो भाई A-D बाद सम्टाइम्स जो है यह यह भी हम एड के लिए इस्तिमाल करते हैं जैसे टेलेविजन पर कुछ एडा तो वहां पर यह शॉट फॉर्म के तोर पर भी इस्तिमाल किया जा सकता है लेकिन यह यहां पर एप्रॉफिएशन है A से अलग वर्ड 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 रहा है getting now अभी एक और बात में आपको बताऊंगा कि हैविजन और शॉर्ट फॉर्म में क्या एक और माइन डिफरेंस है आईए अब हम देखते हैं एक और A B A B A का लगा बैचलर ओफ आर्ट बैचलर ओफ आर्ट इसका मतलब यह हैं उस शप्स ने जिसने अभी ग्राइडवेशन किया है इन आर्ट्स ग्रूप उसे अभी है सकते हैं कि B A अब यहां यह स्पैलिंग बैचलर यह एक्चली वह वाली बैचलर वही स्पैलिंग है जो गेर शादिशिदा होता है उन्हें भी हम बैचलर के सकते हैं तो भाईया यह शादी से पहले ही कर लिया जाए तो बहुत बैटर है और यह शादी जब हो जाती है तो भी ए नहीं होता मेरे बच्चे B A हो जाता है B A और B A में फर्ट है फिर उसको B और A परते हैं B A और B A के बाद बैटा तो सब कुछ दिया लिया भी कुछ भी नहीं सब खतम आईये अच्छे कर दो दो फाइंट सर्वाइट इस वर निजस फॉर फाइंट ना कम दो दो मैंन पॉइंट शोर्ट फॉर्म्स शोर्ट फॉर्म्स क्या होती है शोर्ट फॉर्म्स वो होती है जो ना एब्रिवेशन्स होती है ना एक्रोनिम्स होती है हम कोशिश तो करते हैं उसे प्रोनाउंस करने की लेकिन हम प्रोनाउंस नहीं कर सकते और शोर्ट फॉर्वेशन मैंने भी कहा थे कि abbreviation और short form के दिर्मियान एक माइनूट से difference आपको बता हुआ देखिए हम यहां देखते हैं कि आपके देखिए सब्सक्राइब भी प्रणाउंस किया जा सकता है तो यह तो यह अलग लेटर वर्ड बना डी से अलग वर्ड बना है लेकम पी से कोई खनाई दी से कोई अलग वर्ड निहीं है प्रॉफ का मतलत है प्रॉफेसर ही वर्ड यह कमप्लिट एक वर्ड है इसकी short फॉर्म किलाती है प्रॉफ इससे हम कहते हैं बादette смотр के लिए हम पाटर फूली फॉली work है भी और से अबने किया है अब D से कोई अलग लेटर है इससे कोई अलग वर्ड नहीं बना और R से कोई अलग वर्ड नहीं बना है लेकिन यहाँ आप देखे हैं कि A से अलग वर्ड है और D से अलग वर्ड है यहाँ A से अलग वर्ड है और M से अलग वर्ड है एड़ीएशन नहीं है और इसको एड़ोकेट के लिए इसको एड़ोकेट के लिए इसका अब भी बहुत से वर्ड है जैसा गॉवर्मन्ट जी ओवीट लिखते हैं तो यह हमारे पास short form में आता है जिसे हम क्याते है comment यह कुछ हमने यहां पर कोशिश किए एक मतलब फिर इसको summarize कर देता हो है कि acronyms क्या होते है acronyms look like a word but does not a word because every letter creates another word और it can be pronounced यह प्रोनाउंस भी हो सकते हैं और हर letter से एक एक word बनता है इसके हम इसे acronyms कहते है खागिस्तान है पैपसी है यह सोल है और भी बहुत से acronyms है and abbreviations अभी मैंने आपको बता दिया abbreviations abbreviations वो होता है जिसके हर letter जे एक अलेदा word create किया जा सकता है और दूसे चीज़ कि वो जो है कि कहते हैं वो short form नहीं होती short form और letters में फर्क में बताने कि short form में हर letter से कोई word create नहीं होता वैकि उस word को जो होता है concise कर दे जाता है उसे हम short कर देते हैं इसलिए हम उसे short form ध्यान लगिए और मुझे उम्मी दे अगर आपको यह lecture पसना है तो like किजिएगा subscribe किजिएगा और मेरा जो चैनल है मैं आपको पर बताता है चलो learn English with सहीदुल्ला खान अगर आपको यह अच्छा लगे तो जरूर रिमांक्स देजेगा thank you so much so nice of you inshallah फिर मुलाकात होगी with a new lectures remaining है अभी हमारे पास किया अभी तो हमने सिर्फ acronyms, abbreviations और short form पढ़ी है अब हमारे पास आएंगे word तक हमने पुड़ा word के बाद हम आएंगे यहां पर phrase पर phrase के बाद clause है clause के बाद sentence है इंशालला next lecture में आपके साथ मुलाकात होगी अल्ला हाफिज फ्री अमान अल्ला